तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि spherical lenses जो है, convex lens और concave lens, इससे जो इमेज बनता है वो इमेज किस तरह का बनता है। तो सबसे पहले हम एक केस कंसीडर करते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन, कि जब convex lens होता है और उस convex lens से अगर हम कोई छोटी ऑब्जेक्ट को देखते हैं तो वो जो छोटा ऑब्जेक्ट होता है वो हमें काफ़ी बड़ा दिखाई देता है, रिलेटिवली बड़ा दिखाई देता है। ऐसा क्यों होता है, इसके लिए हम कंसीडर करते हैं ये जो है ये एक convex lens है। इस convex lens का स्ट्रक्चर आप देख लीजिए, ये जो बीच में है ये उभरा हुआ होता है और साइड में ये दबा हुआ होता है, पतला होता है। तो जब, जब लाइट या किसी ऑब्जेक्ट को जब हम इस lens के आसपास रखते हैं तो उससे जो लाइट निकलता है वो लाइट इस तरह से रिफ्रैक्टेड होता है कि अपोजिट साइड से जब इसे देखा जाता है तो ये हमें काफ़ी बड़ा दिखता है। तो इसका इमेज जो है काफ़ी बड़ा फॉर्म होता है जब ऑब्जेक्ट को इस lens के बहुत करीब रखा जाता है। और इस तरह का जो इमेज है जिसे कि स्क्रीन में, आ, हम इंसिडेंट नहीं करवा सकते हैं, स्क्रीन में प्रोजेक्ट नहीं कर सकते हैं, बल्कि अपोजिट साइड से इसे हम देख सकते हैं, इस तरह के इमेजेस को वर्चुअल इमेज कहा जाता है। थोड़ी देर में हम लोग काफ़ी डिटेल्स में बात करेंगे कि यहाँ पर refraction किस तरह से होता है और इमेज किस तरह से जो फॉर्म करता है, किस तरह से हम उसे पता करें। थोड़ी देर में हम इस पे बात करेंगे। अब ये तो convex lens था। इसी तरह से अगर आप concave lens का एग्जाम्पल लें तो उससे जब किसी ऑब्जेक्ट को देखा जाता है तो वो हमें काफ़ी छोटा दिखाई देता है। तो ये क्यों होता है ये भी चलिए देख लेते हैं। ये एक concave lens है, बीच में देखिए दबा हुआ है और साइड में ये काफ़ी चौड़ा है, ये concave lens है। तो जब इसके आसपास किसी ऑब्जेक्ट को रखा जाता है तो लाइट इससे निकलकर कुछ इस तरह से lens में रिफ्रैक्ट करता है कि अपोजिट साइड से अगर देखा जाता है तो ये ऑब्जेक्ट हमें काफ़ी छोटा दिखता है। यहाँ पर भी ये जो इमेज है, इमेज फॉर्म कर रहा है, ये इमेज भी वर्चुअल इमेज है। लेकिन lenses से हमेशा जो इमेज बनता है वो वर्चुअल ही होगा, इसका कोई मतलब नहीं है। जैसे कि यहाँ पर आप एक एग्जाम्पल देखें, यहाँ पर कैंडल का जो ये लाइट है इसको, इसको हम अपोजिट साइड में इस स्क्रीन में हम इंसिडेंट करवा सकते हैं, प्रोजेक्ट करवा सकते हैं। इससे निकला हुआ जो लाइट है इस lens से, यहाँ पर ये जो lens है ये convex lens है, इस convex lens से रिफ्रैक्ट करने के बाद उसका इमेज पीछे यहाँ पर बन रहा है। उस जगह पे जब स्क्रीन को रखा जाता है तो उसका इमेज, प्रॉपर इमेज यहाँ पर बन रहा है। आप यहाँ गौर से देख सकते हैं, इसका इमेज यहाँ पर बन रहा है। तो इस तरह का इमेज जिसे कि हम किसी स्क्रीन में प्रोजेक्ट कर सकते हैं, स्क्रीन से हम इसे देख सकते हैं, इस तरह के इमेजेस को रियल इमेज कहा जाता है।
चलिए रियल इमेज कब बनता है, वर्चुअल इमेज कब बनता है, इमेज जो बनता है उसे हम किस तरह से पता करेंगे, वो कितना बड़ा होगा, छोटा होगा, क्या होगा, क्या नहीं होगा, इस पे हम लोग अभी थोड़ा डिटेल्स में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हमें ये देखना होगा कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी जो है lenses के साथ रिलेटेड, उन बेसिक चीज़ों के बारे में थोड़ा बहुत हम बात कर लेंगे, जिसे कि हमने पिछले वीडियो में इस पर बात किया था। चलिए थोड़ा बहुत रिविजन हो जाएगा। तो यहाँ पर जो लेंस आपको दिख रहा है ये लेंस है convex lens और ये है concave lens. तो लेंस का जो सेंटर होता है, बिल्कुल बीच वाला पार्ट जो होता है, इसे optical सेंटर कहा जाता है। तो ये इसका optical सेंटर है। अब ये जो लेंस दो स्फेरिकल बॉडी से बना हुआ है, ये जो साइड है, ये जो सरफेस है, इसे अगर आप इस तरह से प्रोपगेट करें तो आपको एक स्फेयर मिलेगा, उस स्फेयर का एक सेंटर होगा। उसी तरह से ये वाला जो साइड है ये भी किसी स्फेयर का पार्ट है, तो इसे भी इस तरह से आप अगर प्रोपगेट करें तो आपको एक स्फेयर मिलेगा, उसका भी एक सेंटर होगा। तो उन सेंटर्स को सेंटर ऑफ कर्वेचर कहा जाता है। सेंटर ऑफ कर्वेचर्स को मिलाता हुआ जो स्ट्रेट लाइन है जो कि इसके optical सेंटर से पास होता है, इसे इसका principal axis कहा जाता है। अब देखिए, अगर लाइट रेज principal axis के पैरेलल आए तो convex lens से रिफ्रैक्टेड होने के बाद वो एक पॉइंट में जाके कन्वर्ज करता है अपोजिट साइड में। इस पॉइंट को इसका principal focus कहा जाता है। उसी तरह से अगर आप concave lens को देखें तो इस लेंस का जो सेंट्रल पार्ट है, बिल्कुल सेंटर पॉइंट जो है, इसे इसका optical सेंटर कहा जाएगा। ये जो स्फेयर है, ये स्फेयर और ये स्फेयर, उन दोनों के सेंटर्स को सेंटर ऑफ कर्वेचर कहा जाएगा। सेंटर ऑफ कर्वेचर्स को मिलाता हुआ स्ट्रेट लाइन जो है इसका principal axis होगा। जब लाइट principal axis के पैरेलल लाइट रेज यहाँ प्रोपगेट करता है तो refraction के बाद वो डाइवर्ज करता है, बाहर की तरफ निकलता है। कुछ इस तरह से डाइवर्ज करता है, मानो लगता है कि सारे रेज किसी एक पॉइंट से निकला हो, उस पॉइंट को इस concave lens का principal focus कहा जाता है। यहाँ पर देखिए lenses जो है इसका principal focus एक नहीं होता है बल्कि दो फोकाई होता है। आप इस एग्जाम्पल को कंसीडर करें, convex lens के केस में अगर लाइट अपोजिट साइड से आए तो भी हमें एक पॉइंट मिलेगा जहां पर लाइट कन्वर्ज कर रहा है। ये भी इसका principal focus है, ये भी इसका principal focus है, ये भी इसका principal focus है। सिमिलरली concave lens के केस में भी हमें एक और principal focus मिलेगा, वो मिलेगा यहाँ पर। ये भी इसका principal focus है और ये भी इसका principal focus है। तो अब आप किताबों में जो देखेंगे इस तरह के lenses से जो लाइट रिफ्रैक्ट करेगा, आप अपने किताबों में ये देखेंगे कि वो कुछ इस तरह का ड्रॉ किया हुआ रहता है। देखिए कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, सिर्फ ड्रॉ करने में इस इमेज को बनाने में या ड्रॉ करने में सिर्फ फ़र्क है, बाकी किसी चीज़ में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। आप ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं, आप ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं। ये ड्रॉ करना आसान होता है, इसीलिए किताबों में इस तरह से ड्रॉ किया हुआ रहता है। कुछ बेसिक रूल्स को फॉलो करना होता है। अगर आप उन बेसिक रूल्स को फॉलो करें तो आप चाहे ऐसे ड्रॉ करें या फिर ऐसे ड्रॉ करें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप किताबों में इस तरह का फिगर आप देखेंगे। अब वो जो बेसिक रूल्स है वो सारे बेसिक रूल्स किस तरह का है, चलिए अभी उसी पे बात करेंगे। सबसे पहले convex lens के केस में अगर लाइट रे principal axis के पैरेलल हो तो फिर रिफ्रैक्ट करने के बाद या लेंस से पार होने के बाद वो उसके principal focus से पार होता है। सिमिलरली concave lens के केस में अगर लाइट रे principal axis के पैरेलल प्रोपगेट कर रहा है तो लेंस में रिफ्रैक्ट करने के बाद या लेंस से पार होने के बाद वो बाहर की तरफ निकलता है, कुछ इस तरह से निकलता है, मानो कि वो जो इसका फोकस है, principal focus है, वहाँ से निकला हुआ हो, ऐसा लगता है। ये तो पहला नियम है। अब इसी का उल्टा देखें आप, अगर कोई लाइट रे refraction से पहले, लेंस में refraction से पहले अगर वो principal focus से पार होता हो तो refraction के बाद, लेंस से पार होने के बाद वो लाइट रे principal axis के पैरेलल हो जाता है। सिमिलरली concave lens के केस में अगर कोई लाइट रे इस तरह से प्रोपगेट करता हो refraction से पहले, इस तरह से प्रोपगेट करता हो कि मानो वो उसके principal focus से पार होगा, अपोजिट साइड में principal focus से पार होगा, तो फिर refraction के बाद लाइट रे principal axis के पैरेलल हो जाता है। ये दूसरा नियम है। अब तीसरा नियम देखें कि लाइट रे अगर लेंस से कुछ इस तरह से पार करे कि वो optical सेंटर होते हुए पार हो, दोनों ही केसेस में अगर optical सेंटर होते हुए कोई लाइट रे पास हो तो फिर वो डेविएट नहीं करता है। यहाँ डेविएशन का मतलब एंगुलर डेविएशन है। जैसे कि लाइट इस तरह से जा रहा है और अगर वो कुछ एंगल टेढ़ा हो जाए, थोड़ा एंगल बना ले, वो इस पाथ में प्रोपगेट करता, थोड़ा उसने एंगल चेंज कर लिया या डायरेक्शन चेंज कर लिया, ये थीटा एंगल चेंज कर लिया, तो हम ये कहेंगे कि इसका हुआ है डेविएशन, बेसिकली एंगुलर डेविएशन हुआ है। तो इस तरह का डेविएशन नहीं होता है जब optical सेंटर से लाइट रे पार करता है किसी भी लेंस का, डेविएशन नहीं होता है। यहाँ थोड़ा आपको फोकस करने की ज़रूरत है, थोड़ा जानने की ज़रूरत है कि डेविएशन नहीं होता है, इसका एग्जैक्ट मतलब क्या है और ऐसा क्यों होता है। इसके लिए हम इस convex lens को एनलार्ज करके देख लेते हैं। एक लाइट रे इस तरह से आया, refraction हुआ, refraction तो होगा, refraction हुआ, लेकिन यहाँ पर कोई एंगुलर डेविएशन नहीं हुआ निकलते हुए। लाइट इस तरह से आया, एक बार यहाँ पर इंसिडेंट किया, फिर ग्लास के अंदर गया या लेंस के अंदर गया, लेंस हो सकता है ग्लास से न बना हुआ हो, जिस भी मटेरियल से बना हुआ हो, वहाँ उसके अंदर गया, लेंस के अंदर गया, फिर इस तरह से ये यहाँ से इंसिडेंट किया है और यहाँ से ये इस तरह से बाहर निकल गया, इमर्ज कर गया।
यहाँ पर आप कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ पाएंगे, जैसे कि अगर आप optical centre से देखें, ये लाइट रे optical centre से पार हो रहा, तो optical centre से अगर आप देखें तो आपको ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट इक्वल डिस्टेंस में दिखेगा और इक्वल एंगल में दिखेगा, होना ही है, आइडेंटिकल होगा। अब देखिए यहाँ पर मतलब ये बनेगा कि ये दो पॉइंट्स जो है, ये दो पॉइंट्स भले ही अपोजिट डायरेक्शन में हो लेकिन आइडेंटिकल होगा। यहाँ से अगर देखा जाए तो आइडेंटिकल दिखेगा, ये रीजन और ये रीजन आइडेंटिकल दिखेगा। तो फिर यहाँ पर ये जो पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है और ये जो पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, इन दोनों पॉइंट्स पे अगर हम लेंस पे नॉर्मल ड्रॉ, माफ कीजिएगा, टेंजेंट ड्रॉ करें, तो फिर वो दो टेंजेंट्स जो है एक दूसरे का पैरेलल होगा। अब इन पॉइंट ऑफ इंसिडेंट्स पे अगर हम यहाँ पर नॉर्मल ड्रॉ करें तो वो नॉर्मल भी एक दूसरे पे पैरेलल होगा। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ लेंस के बदले हम यहाँ पर एक ग्लास स्लैब कंसीडर कर लेते हैं। ऐसा ग्लास स्लैब कि उसका ये जो साइड है, रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब है, ये जो साइड है ये इस पॉइंट पे टेंजेंट होगा लेंस पे, और ये जो साइड है ये इस पॉइंट पे टेंजेंट होगा इस लेंस के। तो फिर जो नॉर्मल होगा इन पॉइंट ऑफ, uh, इंसिडेंट्स पे, जो नॉर्मल होगा वो नॉर्मल ऑब्वियसली यही रह जाएगा, सेम नॉर्मल रह जाएगा। अब यहाँ से आगे बढ़ते हुए आप देखें ग्लास स्लैब में ये refraction जैसा दिख रहा हमें। पिछले एक वीडियो में हमने ग्लास स्लैब के थ्रू जो refraction होता है लाइट का उस पर बात किया था। उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वीडियो में हमने क्या देखा था, वहाँ पर हमने देखा था कि अगर कोई रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब हो, उसमें लाइट इंसिडेंट करे, फिर रिफ्रैक्ट करने के बाद जब इमर्ज करता है तो उन दोनों इंसिडेंट रे और इमर्जेंट रे के बीच कोई एंगुलर डेविएशन नहीं होता है, बल्कि वो दोनों एक दूसरे पे पैरेलल हो जाता है, तो एक दूसरे के साथ पैरेलल होता है। भले ही यहाँ पर एक लैटरल डिस्प्लेसमेंट हो, इन दोनों के बीच एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो, लेकिन कोई एंगुलर डेविएशन नहीं होता, ये दोनों एक दूसरे के साथ पैरेलल रह जाता है। तो अब वापस आते हैं लेंस पे। सो, इस लेंस पे हमने वापस आ, हमने, हम वापस आ गए। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर जो इंसिडेंट रे है और जो इमर्जेंट रे है वो एक दूसरे के साथ पैरेलल है, कोई एंगुलर डेविएशन नहीं है। हाँ, भले ही दोनों के बीच एक लैटरल डिस्प्लेसमेंट हो, लेकिन कोई एंगुलर डेविएशन नहीं है। और जब लेंस बहुत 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 पतला होता है, उस केस में इन दोनों के बीच जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, जिसे कि हम लैटरल डिस्प्लेसमेंट कहते हैं, वो लैटरल डिस्प्लेसमेंट बहुत बहुत कम हो जाता है। किसके लिए? थिन lenses के लिए। और जो हम फार्मूला यूज़ करते हैं, जो भी हम चीज़ें इमेज फॉर्मेशन के बारे में जानेंगे, वो सारे थिन lenses के लिए होता है, जिसमें कि ये लैटरल डिस्प्लेसमेंट जो है ये बहुत कम होता है, एंगुलर डेविएशन तो होता ही नहीं है। वो लेंस चाहे कितना भी मोटा हो, एंगुलर डेविएशन नहीं होगा।
सो एंगुलर डेविएशन नहीं होगा और लैटरल डिस्प्लेसमेंट बहुत कम होता है, थिन लेंस के लिए तो नेग्लिजिबल होता है। इसीलिए ऐसा माना जाता है कि जब कोई लाइट रे जब इसके optical centre से पार होता हो तो उस समय उसका कोई डेविएशन नहीं होता है, इवन हम लैटरल डिस्प्लेसमेंट को भी कंसिडर नहीं करते हैं। तो अब देखें, ये इसका फोकस है, principal focus, ये भी इसका principal focus है। हम दो पॉइंट्स और कंसीडर कर लेते हैं, ऐसा कि optical centre से इसका जो डिस्टेंस है principal focus का, यहाँ से इस पॉइंट से principal focus का उतना ही डिस्टेंस है, मतलब इस पॉइंट से optical centre का जो डिस्टेंस है वो डबल है, फोकल लेंथ का डबल है। यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस होता है optical centre से लेके फोकस तक का, principal focus तक का, इस डिस्टेंस को फोकल लेंथ कहा जाता है। मतलब ये जो पॉइंट है जिसे कि टू एफ वन से इंडिकेट किया गया है, ये पॉइंट optical centre से ठीक उसके दुगना डिस्टेंस दूर है, इसीलिए इसे टू एफ वन लिखा गया। सिमिलरली यहाँ पर भी ये इसका फोकल लेंथ है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस उसका दुगना है, इसीलिए यहाँ पर टू एफ टू लिखा गया है। ये एफ वन है, ये principal focus है, ये भी principal focus है, एफ वन और एफ टू दोनों। अब देखिए हम यहाँ पर क्या करेंगे कि किसी ख़ास जगह पे हम ऑब्जेक्ट को रखेंगे और हम ये पता करेंगे कि उसका इमेज कहाँ पर बनेगा, इमेज का साइज़ कैसा होगा, वो बड़ा होगा या छोटा होगा, ऑब्जेक्ट से बड़ा होगा या छोटा होगा, और उसका नेचर कैसा होगा, वो रियल होगा, वर्चुअल होगा, सीधा होगा, उल्टा होगा, कैसा होगा वो हम पता कर सकते हैं। जो तीन नियम हमने थोड़ी देर पहले देखा था, उन तीन नियमों को अगर हम फॉलो करें तो इससे बड़े आसानी से हम पता कर सकते हैं कि इमेज का पोजीशन कैसा होगा, उसका साइज़ कैसा होगा, नेचर कैसा होगा। सबसे पहले हम ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं इनफाइनाइट डिस्टेंस दूर में। तो जब इनफाइनाइट डिस्टेंस दूर होगा, मतलब बहुत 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 दूर अगर ऑब्जेक्ट रहे, तो उस केस में उस ऑब्जेक्ट से निकला हुआ लाइट रेज चाहे किसी भी पॉइंट से निकले, सपोज, सपोज यहाँ पर लेंस है, यहाँ पर लेंस है, ये एक लेंस है, और हम क्या करेंगे ऑब्जेक्ट को यहाँ पर अगर रखें तो आप गौर करें इस पॉइंट से निकला हुआ लाइट रे यहाँ से अगर पार हो और इस पॉइंट से निकला हुआ लाइट रे अगर यहाँ से पार हो, तो ये दोनों एक दूसरे का पैरेलल नहीं होगा। ये क्लियरली दिख रहा है एक दूसरे का पैरेलल नहीं है। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट जो है ये ऑब्जेक्ट बहुत दूर हो, let's say this is object और यहाँ पर लेंस है, तो आप ये पाएंगे कि अगर मान ले इस पॉइंट से पार हो रहा कोई लाइट रे ऐसे इस तरह से पार हो रहा है और यहाँ से पार हो रहा है, यहाँ से अगर पार हो एक दूसरे पॉइंट से निकला हुआ लाइट रे अगर इस तरह से पार हो, तो वो आपको पैरेलल जैसा ही दिखेगा, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट बहुत बहुत दूर है। जितना जितना दूर रहेगा इससे निकला हुआ जो लाइट रे है लेंस तक पहुंचते पहुंचते ये पैरेलल लाइट रे रहेगा। एक दूसरे तरीके से आप इस चीज़ को देख सकते हैं या समझ सकते हैं एक दूसरे तरीके से, वो ये है कि सपोज़ यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट है, यहाँ से निकला हुआ लाइट रेज अगर आप देखें जैसे कि इस पॉइंट से निकला हुआ लाइट रेज ये इस तरह से निकलेगा। अगर यहाँ पर लेंस रहे, सामने लेंस रहे, तो आप देखें एक ही पॉइंट से निकला हुआ लाइट रेज डाइवर्जिंग हमें दिख रहा है, इस तरह से लेंस में पहुँचते हुए डाइवर्जिंग है। लेकिन अगर हम इस लेंस को, अगर हम इस लेंस को थोड़ा दूर रखते हैं, इस लेंस को काफ़ी दूर रखें, लेट से यहाँ पर हम लेंस को रखें, तो फिर दो बहुत ही क्लोज लाइट रेज ही यहाँ लेंस तक पहुँच सकता है। बहुत बहुत क्लोज लाइट रेज, बहुत करीब रहेगा तभी वो लेंस तक पहुंचेगा, बाकी लाइट रेज लेंस तक पहुंचेगा ही नहीं। ये तो लेंस में पहुंचेगा ही नहीं, ये भी लेंस में नहीं पहुंचेगा, उससे नीचे से पार हो जाएगा, ये ऊपर से पार हो जाएगा। तो जो लाइट रेज बहुत ही क्लोज, जिनके बीच एंगल बहुत कम है, वही लाइट रेज लेंस तक पहुँच सकता है, बशर्ते लेंस बहुत बहुत दूर है। यही तो हम कंसिडर कर रहे हैं कि ऑब्जेक्ट जो है इनफाइनाइट डिस्टेंस दूर है, मतलब बहुत बहुत दूर है। इसीलिए जो लाइट रेज लेंस तक पहुँच रहा है, आप गौर करें, वो लाइट रेज एक दूसरे का लगभग लगभग पैरेलल होगा। जितना दूर होगा ऑब्जेक्ट, ये उतना ज़्यादा एक दूसरे का पैरेलल होगा लेंस तक पहुँचने वाला लाइट रेज। तो उसी लॉजिक से अगर देखा जाए तो जब ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट डिस्टेंस दूर रहेगा तो वहाँ से निकला हुआ लाइट रेज चाहे किसी भी पॉइंट से निकले, वो सारे लाइट रेज एक दूसरे का पैरेलल होगा। तो refraction के बाद क्या होगा, सारे लाइट रेज जो है ये इसके principal focus में जाके वो मर्ज कर जाएगा या principal focus में जाके वो कन्वर्ज कर जाएगा। इसका मतलब ऑब्जेक्ट अगर इनफाइनाइट डिस्टेंस दूर रहे तो इमेज कहाँ पर बनेगा, इमेज इस जगह पे बनेगा और उस इमेज को हम कहेंगे वो F2 में बन रहा है, मतलब principal focus में बन रहा है। ऑब्जेक्ट चाहे कितना भी बड़ा हो, उससे निकला हुआ हर एक पॉइंट से निकला हुआ सारे लाइट रेज अगर इसी पॉइंट में कन्वर्ज करेगा, मतलब पूरा का पूरा इमेज जो है ऑब्जेक्ट का इमेज वो इसी पॉइंट में बन रहा है। इसीलिए इमेज का साइज जो होगा ये पॉइंट साइज्ड होगा, बहुत छोटा होगा। और नेचर ऑफ इमेज, इसे हम स्क्रीन अगर यहाँ पर रखें तो स्क्रीन में हम उसे इंसिडेंट करवा सकते हैं। जैसे कि अगर आप एक लेंस से सनलाइट, अगर यहाँ पर एक स्क्रीन आप रखें, कोई कागज़ रखें और सनलाइट को अगर आप कन्वर्ज कराएँ इस कागज़ में, तो आप ये पाएंगे कि कन्वर्ज करने के बाद या रिफ्रैक्ट करने के बाद ये एक छोटे से जगह पे वो यहाँ पर हमें दिखता है। फिर थोड़ी देर बाद कागज़ जल उठता है। पिछले वीडियो में, एक वीडियो में हमने इस पर डिस्कस किया था, डेमोन्स्ट्रेशन भी देखा था। तो यहाँ क्या हो रहा, पूरा सन से निकला हुआ जितना भी लाइट पूरे लेंस में इंसिडेंट कर रहा है, refraction के बाद वो एक पॉइंट में जाके कन्वर्ज कर रहा है। तो यहाँ पर ये जो पॉइंट में इमेज बन रहा है, इस इमेज को हम रियल इमेज कहेंगे, क्योंकि उसे स्क्रीन में हम प्रोजेक्ट कर पा रहे हैं। यहाँ पर ये अगर स्क्रीन है तो स्क्रीन में ये प्रोजेक्ट हम कर पा रहे हैं। तो ये इमेज जो है इसका नेचर क्या होगा, रियल होगा और इसका साइज होगा पॉइंट साइज्ड। अब हम क्या करते हैं, एक ऑब्जेक्ट कंसीडर करते हैं। ये एक ऑब्जेक्ट है जिसे कि हमने इसका टू एफ वन जो पॉइंट है उससे दूर रखा है। optical centre से अगर देखें तो ये टू एफ वन से भी दूर है। तो ऐसे स्थिति में हमें ये पता करना होगा कि इसका इमेज कहाँ पर बनेगा। इसे पता करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर तीन पॉइंट्स कंसीडर कर लेते हैं। इसी ऑब्जेक्ट का तीन पॉइंट्स कंसीडर करते हैं, एक को रेड कलर के डॉट से, एक को ग्रीन और एक को येलो कलर के डॉट से हमने रिप्रेजेंट किया। अब हम देखेंगे इस पॉइंट से निकला हुआ लाइट रेज कहाँ पर जाके कन्वर्ज कर रहा है, तो वहीं पर इसका इमेज बनेगा, इस पॉइंट का वहाँ पर इमेज बनेगा। इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक लाइट रे कंसीडर करेंगे जो कि principal axis के पैरेलल हो। हमें पता है ऐसे सिचुएशन में refraction के बाद वो principal focus से पार होगा। अब दूसरा लाइट रे कंसीडर करेंगे इसी पॉइंट से निकला हुआ जो कि optical centre से पार हो, तो वो अनडेविएटेड पार हो जाएगा, सीधा पार हो जाएगा। इसका मतलब ये जो रेड डॉट हमें यहाँ पर दिख रहा है, इसका जो इमेज बनेगा, इसका इमेज इस जगह पे बनेगा जहाँ पर दोनों मर्ज किया है, यहाँ पर उसका इमेज बनेगा। सिमिलरली अगर इस ग्रीन डॉट को आप देखें तो इसका जो इमेज बनेगा, इसका इमेज कुछ इस जगह पे बनेगा, और येलो डॉट जो आप देख रहे हैं उसका इमेज जो है, उसका इमेज कुछ इस जगह पे बनेगा। इसका मतलब जो टोटल इमेज होगा, ये टोटल इमेज कुछ इस तरह का बनेगा। मतलब ये बना कि अगर कोई ऑब्जेक्ट उसे अगर हम principal axis पे रखें तो फिर उसका जो टॉप पॉइंट है, उस टॉप पॉइंट का इमेज अगर हम पता कर लें तो फिर हम ये पता कर सकते हैं कि इमेज, पूरा का पूरा इमेज, पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट का पूरा इमेज कैसा बनेगा। इस टॉप पॉइंट के इमेज से हम principal axis तक ड्रॉ कर लेंगे, वही उसका इमेज होगा। तो हमें क्या करना है, सिर्फ टॉप पॉइंट का, ऑब्जेक्ट को principal axis में रखने के बाद सिर्फ टॉप पॉइंट जो है इसका हमें देखना होगा इमेज कहाँ पर बन रहा है। उसका इमेज यहाँ पर बन रहा है, उसके बाद हम उस ऑब्जेक्ट को बना लेंगे, उस पॉइंट से principal axis तक मिलाते हुए हम उसका इमेज को इस तरह से बना सकते हैं। तो फिर हमने क्या देखा कि अगर ऑब्जेक्ट को टू एफ वन से दूर रखा जाए तो फिर इमेज का जो पोजीशन होगा, इमेज का पोजीशन एफ टू और टू एफ टू के बीचों बीच कहीं पर होगा, इस रीजन में कहीं पर होगा। और इसका साइज आप गौर से देखें, इसका जो साइज है ऑब्जेक्ट साइज, इमेज का साइज कैसा होगा, इमेज का साइज छोटा होगा, डिमिनिश्ड होगा इसका साइज। और इसका नेचर कैसा होगा, ये रियल इमेज है और ये इन्वर्टेड है, उल्टा है, देखिए सीधा नहीं है, उल्टा है। ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में है, इमेज उसके अपोजिट डायरेक्शन में है, जिसे कि इन्वर्टेड कहा जाता है। अब हम क्या करते हैं, इस ऑब्जेक्ट को थोड़ा आगे ले जाते हैं, हम टू एफ वन पॉइंट में इसे प्लेस करते हैं। इसका इमेज कैसा बनेगा ये हमें देखना है। तो सबसे पहले इसके टॉप पॉइंट से हम एक लाइट रे ड्रॉ करेंगे जो कि principal axis पे पैरेलल होगा। Refraction के बाद वो फोकस से पार होगा, principal focus से। एक दूसरा लाइट रे हम कंसिडर करेंगे जो कि इसका optical centre से पार होगा, तो फिर ऑब्वियसली इसका इमेज जो है, इस ऑब्जेक्ट का इमेज कुछ इस तरह का बनेगा। हम कहेंगे कि अगर ऑब्जेक्ट का पोजीशन टू एफ वन हो तो इमेज का पोजीशन टू एफ टू होगा।
और इमेज का साइज अगर आप गौर करें तो ये ऑब्जेक्ट के साइज के बराबर ही है, सेम साइज का है ये। और इसका नेचर देखें, रियल ऑब्जेक्ट, रियल इमेज है और साथ ही साथ ये इन्वर्टेड है, उल्टा है। अब हम थोड़ा और आगे ले जाते हैं ऑब्जेक्ट को। ऑब्जेक्ट को टू एफ वन और एफ वन के बीचों बीच एक जगह पे हमने प्लेस कर दिया। अब हमें देखना है कि इसका इमेज किस तरह का बनेगा। आप गौर से देखें, इसका इमेज जो है, ये इमेज इसका बड़ा बन रहा है, इन्वर्टेड और बड़ा बन रहा है। सो ऑब्जेक्ट का पोजीशन एफ वन और टू एफ वन के बीचों बीच है, तो इमेज का पोजीशन टू एफ टू से भी दूर होगा। यहाँ optical centre से अगर देखें तो ये टू एफ टू और उससे भी दूर ये इमेज यहाँ पर बन रहा है। और इमेज का साइज बड़ा है तो एनलार्ज्ड इमेज है और इसका नेचर क्या है, रियल है और ये इन्वर्टेड है। अब यहाँ से हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं इसके principal focus में। इस तरह के केस में आप ये पाएंगे कि दो लाइट रेज जो कि ये एक तो पैरेलल है principal axis के और refraction के बाद ये फोकस से पार हो रहा है principal focus से, और दूसरा लाइट रे जो कि इस तरह से पार हो रहा है optical centre से, आप ये पाएंगे कि दोनों एक दूसरे का पैरेलल है। तो ऐसे सिचुएशन में ये मीट नहीं कर रहा कहीं पर। तो ऐसे में हम मान लेते हैं कि ये दो लाइट रेज जो है इनफाइनाइट डिस्टेंस दूर जाके मीट करता है, हम ऐसा मान लेते हैं। तो उस लॉजिक से अगर देखा जाए तो फिर ऐसे केस में इमेज कहाँ पर बनेगा? इमेज तो ऐसे बनेगा नहीं, ऐसे में हम कहते हैं कि इमेज बनेगा इन्फिनिटी में जाकर बनेगा। और इसका साइज़ क्या होगा? अगर ये इनफाइनाइट डिस्टेंस दूर इसी एंग-, एंगल को फॉलो करते हुए ये इनफाइनाइट डिस्टेंस दूर जाके मीट करे, अगर हम ऐसा माने तो फिर हमें कहना होगा कि इमेज का साइज़ जो होगा ये इन्फिनिटली लार्ज होगा, बहुत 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 बड़ा होगा, बहुत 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 बड़ा होगा, क्योंकि ये मीट कहाँ पर कर रहा है, इन्फिनिटी में जाके मीट कर रहा है, इसीलिए जो इमेज का साइज़ है ये बहुत बड़ा होगा। इसका नेचर कैसा होगा? अगर ऐसा हम माने कि इन्फिनिटी में जाके मीट करेगा तो हमें ये कहना होगा कि इसका इमेज जो है ये रियल इमेज होगा और साथ ही साथ ये इन्वर्टेड होगा, उल्टा होगा। उल्टा होगा आपको क्लियरली दिख रहा है, ये जो फिगर था इस फिगर में आपको क्लियर दिख रहा है कि ये उल्टा होगा, इस डायरेक्शन में इमेज बनेगा, ये उल्टा बनेगा इसका इमेज। अब हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं कहाँ पर, हम ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं F1 और optical centre के बीचों बीच हम इसे प्लेस कर देते हैं। तो ऐसे में आप ये पाएंगे कि जो लाइट रेज, दो लाइट रेज हम कंसीडर कर रहे हैं यहाँ पर, एक तो सीधा पैरेलल टू principal axis जो कि फोकस से पार होगा principal focus से, और दूसरा जो है इसके optical centre से पार हो रहा। ये दोनों डाइवर्जिंग है, ये दोनों एक दूसरे के साथ डाइवर्जिंग है, देखिए दूर जा रहा है एक दूसरे से। तो ऐसा स्थिति में ये कभी भी मीट नहीं करेगा। लेकिन अगर आप इस साइड से देखें तो आपको उसका इमेज दिखेगा, आपको ऐसा दिखेगा मानो ये लाइट रे इस पॉइंट से निकल रहा और ये लाइट रे भी इस पॉइंट से निकल रहा, मतलब इस पॉइंट का एक वर्चुअल इमेज आपको यहाँ पर दिखेगा। मतलब पूरा का पूरा जो इमेज बनेगा इस ऑब्जेक्ट का, ये इमेज कुछ इस तरह का बनेगा और ये वर्चुअल इमेज होगा।
सो, यहाँ पर इमेज जो बन रहा है ऑब्जेक्ट के साइड में ही बन रहा है। इससे पहले हम जो देख रहे थे वो अपोजिट साइड में बन रहा था, इधर ऑब्जेक्ट था तो इधर इमेज था, इस तरह का बन रहा था। लेकिन इस केस में देखिए ये सेम साइड में, ऑब्जेक्ट के साइड में ही इमेज बन रहा है और साथ ही साथ इमेज जो है एनलार्ज्ड है, ये इमेज है देखिए बड़ा है, ऑब्जेक्ट से बड़ा है। और इसका नेचर कैसा होगा, जैसे कि हमने बात किया था ये वर्चुअल इमेज है, रियल इमेज नहीं है, इसे स्क्रीन में हम प्रोजेक्ट नहीं कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये इरेक्ट है, मतलब सीधा है, ऑब्जेक्ट जिस डायरेक्शन में है इमेज भी उसी डायरेक्शन में है, इसीलिए इसे इरेक्ट कहा जाता है, सीधा है इमेज। अब हम क्या करते हैं, वापस आ जाते हैं concave lens पे। अब concave lens के केस में हम अलग-अलग जगह पे हम ऑब्जेक्ट को रखेंगे और उसका इमेज कैसा होगा, किस जगह पे बनेगा, बड़ा होगा, छोटा होगा, उसका नेचर क्या होगा, रियल होगा, वर्चुअल होगा, यही सब चीज़ें हम देखेंगे। सबसे पहले ऑब्जेक्ट को रखा जाता है इन्फिनिटी में, ऐसे में पैरेलल लाइट रेज आएगा उससे और फिर डाइवर्ज कर जाएगा। इस तरह से डाइवर्ज करेगा मानो कि वो एक पॉइंट से निकला हो, उस पॉइंट को उसका principal focus कहा जाएगा। अब देखिए यहाँ पर ये जो ऑब्जेक्ट है, जो भी ऑब्जेक्ट है जो कि इनफाइनाइट डिस्टेंस दूर रखा हुआ है, उसके हर एक पॉइंट से निकला हुआ हर एक लाइट रेज यहाँ पर पैरेलल हो जा रहा है और वो यहाँ बाहर की तरफ निकल रहा है। अगर इस साइड से आप उस चीज़ को देखें, उस ऑब्जेक्ट को देखने का कोशिश करें तो आपको क्या दिखेगा, क्या दिखना चाहिए? आपको दिखेगा कि लाइट रेज यहाँ एक पॉइंट से बाहर निकल रहा है, मतलब आपको इमेज जो है इस पॉइंट में दिखेगा। तो हम कहेंगे कि ऑब्जेक्ट का पोजीशन अगर इन्फिनिटी में हो तो फिर इमेज का पोजीशन F1 में होगा। ये देखिए ये F1 है principal focus इसका, और साथ ही साथ इमेज का साइज पॉइंट साइज्ड होगा और इसका जो नेचर होगा ये नेचर वर्चुअल होगा, रियल नहीं है बल्कि वर्चुअल इमेज बन रहा है यहाँ पर। इसे हम स्क्रीन में हम प्रोजेक्ट नहीं कर सकते हैं, बल्कि अपोजिट साइड से अगर देखा जाए तो हम इस चीज़ को देख सकते हैं, इसे हम प्रोजेक्ट नहीं कर सकते हैं स्क्रीन में। अब आगे बढ़ते हैं, हम ऑब्जेक्ट को रखते हैं यहाँ पर टू एफ वन से दूर रख रहे हैं फिलहाल। अब देख रहे हैं कि इसका जो इमेज है, इसका इमेज किस तरह का बनेगा। तो इसका इमेज जो है, इसका इमेज टॉप पॉइंट का जो इमेज है वो यहाँ पर बनेगा और पूरा का पूरा इमेज कुछ ऐसा होगा। थोड़ा सा अगर हम इसके पोजीशन को चेंज कर लें तो भी आपको जो इमेज है, इमेज F1 और O के बीचों बीच ही दिखेगा। फिलहाल इस इमेज को देखें आप, ये F1 और optical centre के बीचों बीच है या बीच है, कहीं पर भी है, बीच में है। अगर हम इसके पोजीशन को थोड़ा चेंज भी करें तो भी हमें इमेज जो है वो इमेज F1 और O के बीचों बीच कहीं पर दिखेगा। इस तरह से थोड़ा और चेंज कर लेते हैं, हमने ऑब्जेक्ट पोजीशन थोड़ा और चेंज कर लिया, फिर भी हमें यही दिख रहा है कि इमेज जो है वो इमेज F1 और O के बीच बन रहा है। और हर केस में, जितना भी केस हमने अभी कंसीडर किया, हर एक केस में ये इमेज जो है ऑब्जेक्ट से छोटा बन रहा है और सीधा है, इरेक्ट है। तो फिर हम कहेंगे कि अगर ऑब्जेक्ट को कहीं भी रखा जाए between infinity and optical centre, यहाँ पर कहीं भी कहीं भी हम रखें इस ऑब्जेक्ट को कहीं भी रखे तो उस केस में उसका इमेज जो बनेगा वो F1 और O के बीचों बीच बनेगा या बीच बनेगा, कहीं पर बनेगा। उसका साइज़ क्या होगा? इमेज का साइज़ छोटा होगा, ऑब्जेक्ट से छोटा होगा, मतलब हम कहेंगे डिमिनिश्ड होगा। उसका नेचर कैसा होगा? इरेक्ट होगा, वो सीधा होगा और वो वर्चुअल होगा। इसे स्क्रीन में हम प्रोजेक्ट नहीं कर सकते हैं, बल्कि अपोजिट साइड से अगर हम देखें तो फिर हमें इमेज दिखेगा। इस तरह के इमेजेस को वर्चुअल इमेज कहा जाता है। अब इस वीडियो में हमने देखा कि ऑब्जेक्ट को किस जगह पे रखने से इमेज कहाँ पर बनना चाहिए, लेकिन एग्जैक्टली कितना दूर बनेगा इस पे हमने बात नहीं किया है। जैसे कि अगर टू एफ वन और एफ वन के बीच ऑब्जेक्ट को रखा जाता है तो इमेज जो है ये टू एफ टू से दूर बनता है और ये बड़ा बनता है, ये हमने देखा। लेकिन कहाँ एग्जैक्टली कहाँ बनेगा, एग्जैक्ट पोजीशन क्या होगा, इसके बारे में हमने इस वीडियो में बात नहीं किया है। उस पर बात करने के लिए हमें जानना होगा कि लेंस फार्मूला क्या होता है। लेंस फार्मूला पे अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। लेंस फार्मूला कहता है one divided by image distance minus one divided by object distance is equal to one divided by focal length. तो इस पे हम लोग अब अगले वीडियो में बात करेंगे। उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ पर स्क्रीन पे मिल जाएगा, यहाँ क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब जाते जाते मैं आपको बता दूं कि स्टैंडर्ड 10th के लिए लाइट चैप्टर के सारे वीडियोज़ का जो playlist है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें। Goodbye.